दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बिना मोबाइल नंबर के हम voter id card को प्रिंट कैसे करेंगे लेटेस्ट वर्जन में, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफिशियल तरीके से। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके voter id card के अंदर मोबाइल नंबर लिंक नहीं है और ऐसे में आप अपना नया ओरिजिनल voter id card को डाउनलोड करना चाहते हैं बिल्कुल फ्री में, तो ये सभी आप काम कर पाएंगे ऑफिशियल तरीके से, एक भी पैसे आपको खर्च करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आज की इस वीडियो में बताएंगे कि आप सभी किस प्रकार से अपने पुराने voter id card को एकदम नया original voter ID card download कर सकते हैं। इस प्रकार का आप सभी का नए डिजाइन वाला voter id card download होगा, ऑफिशियल तरीके से बताऊंगा, पूरा तरीका बताऊंगा, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। ये मेरा voter id card है, हालांकि मैंने यहाँ पे जो डिटेल्स थी मैंने उसको चेंज कर दिया है ताकि जो है कोई भी सिक्योरिटी रीजन कोई भी दिक्कत ना आए, नहीं तो यूट्यूब पे वीडियो यूट्यूब डिलीट कर देता है, जिसकी वजह से हमने यहाँ पर सिक्योरिटी रीजन के कारण हमने यहाँ पे डिटेल्स को जो है डमी डिटेल्स फिल कर दी है। और यहाँ पे इस प्रकार से आप सभी के सामने ये पीडीएफ आपको देखने को मिल रहा है। ठीक इसी प्रकार से आप सभी का जो voter id card होगा डाउनलोड होने के बाद आएगा, तो इसे किस प्रकार से आप हासिल कर सकते हैं। इसके लिए करना क्या है कि आप सभी को अपने मोबाइल फ़ोन में या फिर कंप्यूटर में गूगल को ओपन करना है, सर्च कर लेना है एन वी एस पी, सर्च करेंगे, एंटर कर देंगे, सर्च करेंगे तो आप सभी के सामने इस प्रकार से नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल आ जाएगा। आपको इस वाले लिंक पर क्लिक कर देना है। अब आप तो सोच रहे होंगे कि ये पोर्टल तो बंद हो चुका है, लेकिन घबराइए मत, इसी पोर्टल पर रास्ता है वहाँ जाने का जहाँ से आप ये वाला ओरिजिनल पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपकी voter id card में नंबर लिंक नहीं है तो भी, ठीक है। तो इसलिए करना है कि आपको इस पोर्टल पे आ जाना है। आने के बाद यहाँ पर आपको ये लिंक मिल जाता है, हालांकि मैं इसका लिंक आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो आपको इस लिंक पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे कि स्क्रीन पर इस प्रकार से आपका पोर्टल ओपन हो जाएगा और यहीं से आप सभी ई पिक कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। लेकिन अगर आपकी voter id card में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो कैसे डाउनलोड करेंगे, इसके बारे में जानेंगे। बेशक आपका voter id card चाहे इतना पुराना क्यों ना हो, लेकिन आप डाउनलोड कर सकते हैं। ध्यान से देखना और हाँ, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना, नहीं तो आप इतना अच्छा मौका गंवा देंगे। और अगर डाउनलोड ना कर पाएँ तो जो मर्जी आप बोल दीजिएगा, बट वीडियो को एक बार पूरा देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ तो सबसे पहले आपको इस पोर्टल के अंदर लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए हम लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे। अगर आपका आईडी नहीं बना है, साइन अप पे क्लिक करके आप अपनी आईडी को बना लेंगे। तो हम लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना यूजर आईडी डालना है, पासवर्ड यहाँ डालना है, कैप्चा जो दिख रहा है कैप्चा कोड को आप यहाँ डालेंगे, कैप्चा वेरीफाई करेंगे, फिर आपको लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। पासवर्ड से लॉगिन हो जाने के बाद आप सभी का डैशबोर्ड इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपका नाम भी आ जाएगा। अब मैं जो voter id card download करने वाला हूँ आप सभी के सामने, सबसे पहले मैं आपको वो दिखा दूं कि उस voter id card में कोई भी मोबाइल नंबर लिंक नहीं है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे इपिक डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पर आप सभी के सामने download electronic copy of EPIC card आ चुका है।
अब यहाँ पर आपको अपना इपिक नंबर डालना है और जो भी आपका स्टेट है, स्टेट आप यहाँ चूज़ करेंगे और फिर आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। पे क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से आपकी जो voter id card की डिटेल है आ जाएगी। अभी आप यहाँ देखेंगे कोई भी मोबाइल नंबर लिंक नहीं है। मैं इसलिए जानबूझकर आपको दिखा रहा हूँ ताकि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर अभी कोई भी मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, ठीक है। अब इसे हम किस प्रकार से डाउनलोड करेंगे आप यहाँ पर नोटिस कीजिएगा। सबसे पहले हमें क्या करना है कि हमें वापस से अपने पोर्टल पर आना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिला है फिल फॉर्म एट का, आपको इस पर क्लिक करना है। घबराइए मत, यहाँ पर आपकी voter id card में मैं आपका मात्र एक सेकंड के अंदर मोबाइल नंबर लिंक करवाने वाला हूँ, जिसकी मदद से फिर आप सभी ये लेटेस्ट वर्जन का जो voter id card है बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर पाएंगे और साथ ही साथ आपकी voter id card में मोबाइल नंबर भी लिंक हो जाएगा, चाहे आपका voter id card कितना ही पुराना क्यों ना हो, ठीक है। तो इसके बाद इस प्रकार से आप आएंगे। अब यहाँ पर आपने जो रजिस्ट्रेशन किया था, अगर आप खुद का करना चाह रहे हैं तो सेल्फ पे क्लिक करेंगे तो आपकी automatic voter ID card number यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा। लेकिन अगर किसी और इलेक्टर का करना चाहते हैं, किसी और व्यक्ति करना चाह रहे हैं, तो आपको अदर पे क्लिक करना है और यहाँ पर उस व्यक्ति का जो है आपको voter id card नंबर डाल देना है। आईडी कार्ड नंबर डालने के बाद सीधा आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। इतना क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने यहाँ पर चार ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पर आपको अपनी voter id card को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले अपनी voter id card में नंबर को लिंक करना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करना है, correction of interior in existing electoral. इस पर क्लिक करने के बाद आप ओके पर क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद आप सभी देख सकते हैं जो voter id card में जो डिटेल है ऑटोमेटिक यहाँ पर फैच होके आ जाएगा। तो अभी यहाँ पर कुछ नहीं करना है, चुपचाप आपको सीधे स्क्रॉल करते हुए नीचे चले आना है और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप सभी को देखने को मिलेगा application for correction of interior in existing electoral, ठीक है। अब इसमें आप क्या करेक्शन करना चाह रहे हैं, तो हमें कुछ करेक्शन नहीं करना है, बस अपने voter id card में नंबर को लिंक करके voter id card को डाउनलोड करना है। तो इसके लिए हम मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर जो नंबर हम लिंक करना चाह रहे हैं उस नंबर को आप यहाँ टाइप करेंगे, सेंड OTP पे क्लिक करेंगे, उस नंबर पर एक OTP आएगा, OTP आप यहाँ डालेंगे, वेरीफाई पे क्लिक करेंगे, आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। नंबर है वेरीफाइड हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हैं OTP वेरीफाइड लिखा हुआ आ चुका है। अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, आप कौन से स्थान से कौन से जगह से अप्लाई कर रहे थे उस जगह का नाम आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। तो यहाँ मैं चलिए उस जगह का नाम टाइप कर दिया है। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से कैप्चा आता है। इस कैप्चा को आपको प्रॉपर फिल करना है। अगर कैप्चा समझ में नहीं आता है इस पर टिक करेंगे, कैप्चा आपका बदल जाएगा और फिर उस कैप्चा को आपको प्रॉपर फिल करना है। ध्यान रहे कैप्चा में कोई गलती आप नहीं करेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर जो है हमने कैप्चा को डाला है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे। इतना क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से प्रीव्यू पेज आ जाएगा। आप इसे स्क्रॉल करके देख सकते हैं, प्रॉपर हमने देख लिया है। अब इसके बाद फिर हम यहाँ पर सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है यस का, आपको यहाँ पर यस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यस पे क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं आपका एक्नॉलेज नंबर आ चुका है आपकी स्क्रीन पर। अब इसको हम ट्रैक करेंगे और चेक करेंगे कि हमारे voter id card में नंबर लिंक हुआ या नहीं। अब यहाँ पे टाइम भी देख सकते हैं, अप्लाई करते समय टाइम आप देख पाएंगे, टाइम क्या हो रहा है, डेट क्या है। चलिए हम इस नंबर को यहाँ से इस तरह से कॉपी कर लेते हैं। नंबर को कॉपी करने के बाद आप सभी के सामने ही दिखाऊंगा कि ये लिंक हुआ है नहीं, ठीक है। तो इसे हम इस प्रकार से एक नंबर को करेंगे कॉपी। यहाँ से आप चाहें तो अपना एक्नॉलेज नंबर को भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैं भी इसको डाउनलोड कर लेता हूँ, भविष्य में काम आ सकता है। अब हम ओके पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम फिर से जो है यहाँ पर ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पर आएंगे और इसके बाद यहाँ पर जो हमने रेफरेंस नंबर कॉपी किया यहाँ पर हम पेस्ट करेंगे और जो भी हमने स्टेट, हमारा जो भी स्टेट हम स्टेट का सिलेक्शन करेंगे। यहाँ पे हम सबमिट पर क्लिक करेंगे। इतना क्लिक करने के बाद आप सभी अभी देख सकते हैं एनरोल अपडेटेड, यानी कि हमारा जो है voter id card में mobile number hand to hand link हो चुका है। अब हमें अपना voter id card को डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे हम फिर ई इपिक डाउनलोड पर क्लिक करेंगे, देते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि सिस्टम एरर हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो इपिक नंबर है मैं इपिक नंबर डाल देता हूँ। पे हमने voter id card नंबर डाल दिया है। इसके बाद हम यहाँ पर स्टेट को सेलेक्ट कर लिए हैं, फिर हम सर्च पर क्लिक करेंगे। सर्च पे क्लिक करने के बाद आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं कि जो अभी नंबर नहीं लिंक था, आप सभी के सामने मैंने स्टेटस में चेक करके दिखाया था दो मिनट पहले, चार मिनट पहले। अभी आप देख सकते हैं हैंड टू हैंड यहाँ पर ये नंबर लिंक हो चुका है। अब इसको आप डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिल रहा है सेंड OTP, इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके उस नंबर पर एक OTP गया होगा, उस OTP को आप यहाँ डालेंगे और उस OTP को सबसे पहले आपको वेरीफाई करना है। तो आप सभी देख सकते हैं हमने OTP डाल के जैसे ही वेरीफाई पे क्लिक किया, हमारा OTP वेरिफिकेशन सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हम डाउनलोड ई इपिक पर क्लिक कर रहे हैं। हमने यहाँ पर डाउनलोड ई इपिक पे क्लिक किया, आप सभी की स्क्रीन पर यहाँ पर देख सकते हैं ई इपिक डाउनलोड हो चुका है। हम इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि ये ओपन हो रहा है या नहीं। तो आप सभी की स्क्रीन पर देख सकते हैं आपका हैंड टू हैंड यहाँ पर voter id card download हो चुका है और यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर ओपन भी हो चुका है। तो कितनी अच्छी बात है ना कि आपके voter id card में हैंड टू हैंड एक मिनट के अंदर नंबर भी लिंक हो गया और आप इसको फ्री में डाउनलोड भी कर पाए लेटेस्ट voter id card. अब आपको कहीं पर भी किसी को पैसे देने की आवश्यकता नहीं है प्रिंट करने के लिए। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से voter id card को प्रिंट कर सकते हैं और कस्टमर को दे सकते हैं या अपने पास भी रख सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप सभी अच्छे समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को जरूर शेयर करना यार। और हाँ, अगर हमारे बताए गए ट्रिक के माध्यम से आपका ये काम सक्सेसफुल रहा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर हमें बताइएगा, ताकि हमें भी खुशी हो कि हम जो वीडियो बनाते हैं आप सभी के लिए हेल्पफुल साबित होती है या नहीं। चलिए मिलते हैं दोस्तों आपको एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।